अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स, जैसे कि आप जानते हैं कि हम chapter number three which is related to energy study कर रहे हैं आजकल, और इस चैप्टर में हमने अभी तक जितने भी लेक्चर्स पढ़े हैं उसमें हमने पहले लेक्चर में देखा about the definition of energy, उसके यूनिट्स, और फिर उसके बाद हमने प्रीव्यू लिया what are renewable and non renewable energy resources, कौन कौन से थे। इससे जो पिछला लेक्चर था उसमें हमने नॉन रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्सेज यानी कि जो कन्वेंशनल एनर्जी रिसोर्सेज थे वो स्टडी किए, और जो एनर्जी की ज़्यादातर रिक्वायरमेंट है वो स्टूडेंट्स कन्वेंशनल एनर्जी रिसोर्सेज से ही पूरी हो रही है, तो इसलिए हम उनको मेजर एनर्जी रिसोर्सेज कहते हैं। और वो तीन थे जिनमें फॉसिल फ्यूल्स थे, हाइडल पावर थी और न्यूक्लियर एनर्जी थी। तो आज हम जो टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं वो है रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्सेज। ये टॉपिक मैं आपको स्लाइड शेयर से इसलिए पढ़ा रही हूँ क्योंकि इसका कंटेंट आपकी बुक में अवेलेबल नहीं है। जो मोहम्मद कश्मीरी साहब की बुक है उसमें ये कंटेंट अवेलेबल नहीं है। तो जब ये आप वीडियो देखेंगे तो आपने साथ साथ अपनी नोटबुक उठा लेनी है और उस पर ये साथ साथ नोट करते जाना है क्योंकि this content is not available in your prescribed book. साथ साथ लिखते भी जाइएगा। तो चलिए देखते हैं कि रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्सेज कौन से होते हैं। The energy resources which can be used to pro-, uh, produce again and again, which can be used to produce energy. In fact, यहाँ पे produce के बाद energy लिखेंगे आप. Which can be used to produce energy again and again are known as renewable energy resources. कि वो एनर्जी रिसोर्सेज जिनसे आप बार-बार एनर्जी प्रोड्यूस कर सकें, जिनके डिप्लीट होने का, ख़त्म होने का ख़तरा नहीं होता, which do not have limited power, तो उसको हम रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्स कहते हैं। नीचे इन्होंने पिक्चर्स के साथ बताया हुआ है कि कौन-कौन से रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्सेज हैं। पहला तो है सोलर, फिर विंड, फिर हाइड्रो, फिर bio energy and then there is geothermal energy. फिर इसको इन्होंने एक्सप्लेन किया हुआ है। यहाँ पे मैं एक बात कहना चाहूँगी कि ये देखें, ये हाइड्रो की बात है। हाइड्रो हमने नॉन रिन्यूएबल में भी पढ़ा था। हाइड्रो देखें, पानी को अगर आप हद से ज़्यादा ज़ाया करेंगे, ठीक है, तो आप उसकी पावर को यूटिलाइज़ नहीं कर सकते। देखें, जब हम हाइड्रो पावर के ज़रिए इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करते हैं तो there must be sufficient rainfall for the storage of water in dams. तो अगर पानी की स्टोरेज होगी तो हम उसे कर सकेंगे ना, तो वो इन अ सेंस वो नॉन रिन्यूएबल भी है और रिन्यूएबल भी है। तो हम उसकी डिटेल में तो नहीं जाएंगे, लेकिन आज के टॉपिक में हमने सिर्फ रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्स पढ़ने हैं। सबसे पहले है सोलर एनर्जी। सूरज की जो रोशनी है, सूरज तो एक बेपनाह ख़जाना है लाइट का, हीट का, तो ये कभी ख़त्म होने वाला नहीं है। विंड एनर्जी, हवा चलती रहेगी जब तक ये ज़मीन रहेगी। ओशन थर्मल एनर्जी, समुंदर भी रहेंगे। जियोथर्मल एनर्जी, जो ज़मीन के अंदर गर्म मादा है जिसे लावा कहा जाता है, उससे जो एनर्जी प्रोड्यूस होती है। And then there is biomass और बायोगैस एनर्जी। तो अब इसकी डिटेल देखते हैं साथ साथ।
अच्छा, सोलर एनर्जी जो है ये आजकल जो पहले तो इतना लाइट का जाने का ट्रेंड नहीं था, इलेक्ट्रिसिटी का प्रॉब्लम नहीं था पाकिस्तान में, लेकिन जब से पाकिस्तान में इलेक्ट्रिसिटी की शॉर्टेज होना शुरू हुई है उसके बाद लोगों ने अल्टरनेटिव सोर्सेज उसके देखना शुरू कर दिए। तो पहले तो लोग जनरेटर यूज़ कर रहे थे जो सुई गैस से या फिर पेट्रोल से चलता था, लेकिन ज़ाहिर है वो भी एक्सपेंसिव था। फिर लोगों ने यूपीएस अरेंज करना शुरू कर दिया, लेकिन वो भी ज़ाहिर है उसकी भी एक लिमिट थी। तो लोगों ने फिर सोलर प्लेट्स यूज़ करना शुरू कर दी because they found it very easy and very reasonable for use, क्योंकि सोलर एनर्जी तो कभी पाकिस्तान में जिस तरह ज़्यादातर गर्मियों का मौसम रहता है, सूरज एक मुकम्मल तपिश के साथ चमकता है, तो पाकिस्तान में solar energy can be use for for large number of uses. उसके बाद विंड एनर्जी है, ओशन थर्मल है, जियो थर्मल है, बायोमास है, बायोगैस एनर्जी है। सोलर एनर्जी का देखते हैं। Solar energy is the energy the sun receives from the sun primarily as visible light and other forms of electromagnetic radiations. Solar energy can be converted into electrical energy by using solar plates. Example solar plates के अलावा क्या है, सोलर कुकर है, सोलर हीटर है, सोलर कॉल है। सोलर कॉल नहीं होगा, ये सोलर सेल्स होंगे, इसको ठीक कर लीजिएगा। बहरहाल पाकिस्तान में जो ज़्यादातर यूज़ होती हैं वो सोलर प्लेट्स ही हैं। तो आपने ये कंटेंट भी लिख लिख भी लेना है और ये साथ इसे डायग्राम जो दी है ये बनाने की ज़रूरत नहीं है, आप जो सोलर कॉल की जगह पे सोलर सेल लिख लीजिएगा। उसके बाद है solar heater. Solar energy does, इसके एडवांटेजेस क्या हैं, ये डायग्राम बेटे आपने नहीं बनानी है, एडवांटेजेस देखें इसके। Solar energy does not produce carbon dioxide, इसका मतलब ये है कि इट इज़ पोल्यूशन फ्री। आप इसके आगे लिख सकते हैं कि it is pollution free. Solar energy जो है ये पोल्यूशन कॉज नहीं कर रही है, does not affect our environment. जबकि इसका डिसएडवांटेज क्या है कि it is not constant, it depends upon weather condition, time and location. जाहिर है कि सूरज दिन के वक्त होता है, रात के वक्त नहीं होता, तो रात के वक्त हम सोलर एनर्जी यूटिलाइज नहीं कर सकते। इसके अलावा लोकेशन के लिहाज से देखें तो बहुत से इलाके ऐसे हैं कि जहाँ पे दिन छोटे होते हैं, जहाँ पे वो जो ठंडे इलाके होते हैं या उनका जो लोकेशन वाइज ऐसे होता है कि वहाँ पे सूरज ज़्यादा देर नहीं रहता। इसके अलावा वेदर कंडीशंस, जब बादल होते हैं तब भी आप सोलर एनर्जी को यूटिलाइज़ नहीं कर सकते। तो दो इट इज़ रीन्यूएबल, ये कभी ख़त्म तो नहीं होगी, लेकिन ये है कि it is dependent upon weather. उसके बाद है जी wind energy. Wind power is good renewable, clean, ये भी क्लीन है, पोल्यूशन फ्री है and free source of energy for power production. It reduces dependence on fossil fuels including imported oils, के इससे हम फॉसिल फ्यूल्स जो महंगे पड़ जाते हैं उस पर डिपेंडेंस थोड़ी कम हो जाती है। इसके अलावा ये पोल्यूशन फ्री है, reduce emission of green house gases and other pollutants. One major concern is the noise to be improved. लेकिन ये जो विंड मिल है, विंड टर्बाइंस है, ये जो पिक आपको नज़र आ रही है, पिक आपने बनानी नहीं, जस्ट समझाने के लिए है कि उसकी आवाज़ बहुत ज़्यादा होती है, तो ये इसका थोड़ा सा डिसएडवांटेज है। उसके बाद है ओशन थर्मल। जैसे कि आप जानते हैं कि ज़मीन पे more than seventy percent water है, It is the largest renewable energy resource available to contribute to the security of energy supply. It reduces greenhouse gases emission, ये भी पोल्यूशन फ्री है। Ocean thermal energy conversion from the sun's heat, mechanical energy from tides and wave. अच्छा, मैकेनिकल एनर्जी की जो आप बात करें, ocean thermal energy in a sense ये आप टाइडल एनर्जी भी कह सकते हैं। देखें, ये जो समुंदर के किनारों पे मौजें होती हैं, ये जो लहरें होती हैं, जो चाँद की कशिश की वजह से जो टाइड टाइड्स प्रोड्यूस होते हैं, तो उससे जो एनर्जी प्रोड्यूस होती है उसको ओशन थर्मल या टाइडल एनर्जी कहा जाता है। ये डायग्राम बेटे नहीं बनानी है आपने। उसके बाद जियो थर्मल एनर्जी है। Geothermal energy is the heat from the sun. It is clean and sustainable. Resources of geothermal energy range from the shallow ground to hot hot water and hot rock. It found a, a few miles beneath the earth's surface and down even deeper to extremely high temperatures of molten rock called magma. बेटे ज़मीन के अंदर बहुत ही एक हाई टेम्परेचर का या पिघला हुआ मवाद है जिसे लावा कहा जाता है। Geothermal heat pumps can tap into this resource to heat and cool buildings. उसके बायोमास एनर्जी है। Rapidly increasing the population industry causes more energy need. देखिए जैसे जैसे आबादी बढ़ती जा रही है, लोगों में इजाफा हो रहा है, तो it means कि हमें ज़्यादा एनर्जी चाहिए। Biomass is one of the primary sources which can be used to provide renewable and clean energy. Biomass energy is unending and can be obtained everywhere. It helps the socio-economical development in country. Biomass है क्या, आप ये देखते हैं। Is a renewable source of fuel to produce energy because water residues will exist, will always exist in terms of scrap wood, mill residuals and forest resources. Properly managed forest will always have more trees and we will always have crops and the residual biological matter from these crops. देखें ये जो पौधे तो जो हैं वो तो ज़मीन पर रहेंगे ही रहेंगे, जो दरख्तों से हासिल होने वाली लकड़ी है उसके जलने से जो एनर्जी प्रोड्यूस होती है उसको बायोगैस या बायोमास एनर्जी कहा जा रहा है। इसके अलावा जो नेचुरल रिसोर्सेज से हमें एनर्जी मिल रही है वो हमारे पास हमेशा रहेगी। तो ये है टॉपिक बायोगैस का और renewable energy resources का।